आरक्षण में बट्वारे पर हर्याना से बड़ी खबर आई है यूं तो पियम मोदी ने बीटे लोगसबा चुनाऊ में ही कर दिया ठा और अब बीजेपी सरकार S.C.S.T के आरक्षण में बट्वारा करने वाली पहली सरकार बन गई है बीजेपी की हर्याणा सरकार ने चुनाओ से ठीक पहले कोटे में कोटा सिस्टम को लागू करने का फैस्टा लिया है हर्याणा के मुख्यमंत्री नाइब सेनी ने खुद इसका ऐलान किया आज मंत्री मंडल के समक्ष जो अभी पिछले दिनों माननिय सर्वोच नेल्या द्वारा नौकरियों में अनुसुची जाती के कोटे में वर्गिकर्ण के सबंद में हर्याणा अनुसुच जाती आयोग की जी रुपोर्ट थी वो आज रखी गए उस रपोर्ट को कैबिनेट ने सवीकार कर लिए दो परकार के वर्गिकर्ण की सिफारिस माननिय सर्वोच नेल्या ने की है एक अन्या अनुसुची जाती दूसरा वनचित अनुसुची जाती उसके अंदर जो ऐसी समाज के अंदर ग्रीव एकती है ऐसे लोगों को हर्याना सरकार अन्य अनुसूचित जाती और वन्चित अनुसूचित जाती नाम से दो ग्रुब रहे की और SC के कोटे को आधाधा बाढ़ देगी हर्याना में फिलाल SC को 20% आरक्षन मिलता है यानि 10% दी आरक्षन अन्य अनुसूचित जाती को मिलेगा और 10% दियारक्षन वंचित अनुसूचित जाती को मिलेगा अब ये भी जान लीजिए कि इन में कौन-कौन सी जातियों को शामिल किया गया है अन्या अनुसूचित जाती के लिस्ट में शामिल होंगे चमार, रैगर, रायगर, रामदासी, रवीदासी, बलई, बटाई, मोची और जातव जाती वही वंचित अनुसूचित जाती में वालमिकी, धानक, ओड, बाजीगर, मजहबी और मजहबी सिक्क्य अलावा 36 अन्य जातियों को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है यानि इन जातियों में आरक्षन को आधा आधा बाढ़ दिया गया है लेकिन हर्याना में एक अक्टूबर को चुनाव होने वाले हैं और वहां चुनावी अचार सहीता लग चुकी है इसलिए सरकार का कोई भी फैसला कानुनी रूप से लागू नहीं हो सकता आज कैबिनेट ने इन सारे अंक्ड़ों का विशलेशन का अध्यन करने के बाद हर्याना अनुसुचित आयोग की रिपोर्ट को सविकार कर दिया जैसा मैंने बताया दिया लेकिन आदर्स पाचार सहीता लगू होने के कारण खिलहाल इस मामले में आगे की कारवाई अमल में चुनाव के बाद लाई जाई यानि हर्याना की बीजेपी सरकार ने चुनाविश शुगूफा छोड़ा है ताकि वो वालमिक्यों धानक जैसी अनुसूचित जातियों के वोट हासिल कर सके दलितों को आपस में बाद कर वोट पाने की साजश रची जा रही है भाई भाई से लड़े और मज़े बीजेपी वाले लूटे यही सोच हर्याना की नायब सेनी सरकार ने दिखाई है हरान करने वाली बात यह है कि सीम सेनी ने हर्याना में किस जाती के कितने अफसर और करमचारी है इसका कोई आकड़ा पेश नहीं किया बैतर तो यह होता कि जातीवार अफसर और करमचारीों का आकड़ा भी सामने रखा जाता सवरनों के कितने अफसर हैं इसका भी डेटा सामने आता OBC के कितने अफसर करमचारी है इसका भी डेटा सामने आता और सब के आबादी के इसाब से अनुपातिक प्रतनेजितों का जो फोर्मूला हम कहते है उसका पता चल पाता कि कौन सी अबादी कौन सी जाती सबसे ज्यादा है और किसके अफसर और करमचारी सबसे ज्यादा है तो तस्वीर और साफ हो जाती लेकिन बीजेपी वाले बातों की जलेबी बनाने में माहिर है और चिनाउस से ठीक पहले उन्होंने वाल में की धानक और मजभी सिक जैसी जातियों को बोट देने के लालच में ये कि उनका हमको वोट मिल जाएगा इसलिए इस तरह के बटवारे को उन्होंने मंजूरी दे दी है कैबिनेट ने इस पर मोहर लगा दी और कह दिया कि सरकार बनी तो तुम्हें अलग से कोटे के भीतर कोटा देंगे अभी हमने फैसला ले ले लिया है लेकिन आचार सहीता लगी है इसलिए आप हमें वोट दीज और फिर हम आपको कोटे के भीतर कोटा दे देंगे अर्याना के मुखेमंतरी नायब सैनी को ये सीख खुद पीएम मोदी नहीं दी है लोग सबाचनाओं में खुद पीएम मोदी ने माला और मदीगा समुदाय के बीच चल रहे विवाद में आज में घी डालते हुए मंद स एलान किया था कि वो सत्ता में आए तो आरक्षन में बटवारा जरूर करेंगे मेरे परिवार जनो मैं आज बहुत बहुत भावुक हूँ आप कल्पना करिए क्रिष्णा ने तीस साल अपनी जवानी पूरी खपादी इतना बड़ा अंदोलन अभिरत रुप से चलाया क्रिष्णा मेरा छोटा भाई है आज से आज से इस अंदोलन में क्रिष्णा मेरा नेता है मैं उसका आजिश्टन हो और मैं आपके लिए पूरे दाइत्व के साथ इतनाई की लड़ाई में साथ रहूंगा आप सभी यहां आए हमें आशिरवाद दिया इसके लिए आप सब का फिर एक बार दन्यवाद करता हो और इस अंदोलन में मैं नेता क्रिष्णा है मैं किस्टा का साथ ही हो और मैं किस्टा के नेतृत्व में आपके साथ कड़ा हो सिकंद्राबाद की इस रैली में पियम मोदी ने मादिका को कोटे में कोटा देने की बात कही थी और अब वो अपने अजन्डे पर आगे बढ़ रही है एक तरफ वो बाटो राजकरो की नीती पर आगे बढ़ रहे हैं तो दूसरी तरफ क्रीमी लेर पर दलितों को लॉली पॉप देने की कोशिश भी कर रही है पिछले दुनों जब वोजन समाज में आक्रोश दिखा तो मोदी सरकार ने कहा था कि आरक्षन में क्रीमी लेर लागू नहीं होगा लेकिन वर्गी करन पर सरकार ने चुप पिसाद ली थी अभी जो हाली में माने सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जज्जमेंट दिया है इस judgment ने सुप्रीम कोट ने SC और ST के reservation के विशे में कुछ सुझाव दिये आज मानिय प्रदानमंत्री जी की अध्यक्षता में कैबिनेट में इस विशे पर विस्तृत चर्चा हुई है और कैबिनेट का सु विचारित, well thought through मत है कि NDA सरकार बाबा साहिब अंबेडगर्जी के बनाएं सम्विधान के प्रावधानों के प्रतिबद्ध है, संकल्पबद्ध है बाबा साहिब अंबेडगर्जी के सम्विधान के अनुसार, SC और ST के रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है कैबिनेट का सु विचारित मत है, well thought through decision है कि बाबा साहिब अंबेडगर्जी के सम्विधान के अनुसार ही, SC और ST का रिजर्वेशन की वेवस्था होनी चाहिए ये साथियों पांच बड़े फैसले आपके सामने रखे, I'll take some questions, already it is 9.50 अब प्रशान्थ हुए, सबसे पहला सब आकरी में जो आपने बात कहीं साथ, एक क्रेमी लेयर का मसला है, दूसरा सब कैटेगराइशन का भी मसला है, सर, आरक्षन के भीतर आरक्षन का, क्या उस पर भी कोई चर्चा हुई कैबनेट में और क्या फैसला हुए, जितनी चर् अलाकी को समझे, दोनों हाथों में लड़ दू रख रही है, हर्याना में आरक्षन का बटवारा कर दिया, और दिल्ली में बैठ कर क्रीमी लेयर लागू ना करने की बात पर दलितों के गुस्से को थोड़ा ठंडा भी कर दिया, मोधी सरकार शातिर तरीके से काम कर रही है, क्योंकि उसे ना चमारों की पड़ी है और ना वालविक्यों की, उसे ना माला समुदाय की पड़ी है और ना मादिगा समाज की, उसे सिर्फ वोट चाहिए और दलित बहुचनों के आरक्षन पर डाका डालने का मोका चाहिए, आप इस विग्यापन को दिखिए, मोधी सरका के लिए ना कोई परिक्षा होगी और ना कोई मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, सीधे इंटर्व्यू के बेस पर सवर्नों को 100% आरक्षन दी दिया जाएगा, क्योंकि इन 45 भरतियों में ना चमारों के लिए कोई आरक्षन है और ना वालमिक्यों के लिए, ना माला जाती क के लिए कोटा दिया गया है और ना ही माधिगा समाज के अफसर बनाने के लिए कोई कोशिश की गई है, सीधी भरती होगी और 100% सवर्न भरती किये जाएंगे, क्योंकि अभी तक लेटरल एंट्री के जर्ये जितनी भी भरतिया की गई है, उनमें एक भी SCST या OBC को भरती न नहीं उठा रहा, कोई पूछ नहीं रहा कि मोधी सरकार जो है, वो ऐसा क्यों कर रही है, क्योंकि मोधी सरकार तो ये दावा कर रही है कि यहां पर वो प्रत्मिदित्व देना चाहती है, वो इन जातियों को बता रही है, लिकिन जब खुद ऐसे विग्यापन ला रही है, तो उसमें कोई इस बात की चिंता वो नहीं कर रही है, मोधी सरकार को दलितों में भी महादलित कही जाने वाली जातियों की कोई चिंता नहीं है, या उन्हें हकमारी नजर नहीं आ रही, बस सारा ठीकरा अरक्षन पर फोड़ा जा रहा है, और भाई को भाई से लड़ा कर कहा जा रहा है कि देखो तुम्हारा अरक्षन तो इस जाती के लोग खा गए, शास्त्रों में इसे ही सियासत कहा गया है, इस बारे में आप क्या सूचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं, आपसे अपील है कि वीडियो को शेर करें और दे न्यूस बीक को सब्सक्राइब करना ना फूले, वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी से अपील, साथियो अगर आपको दे न्यूस बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि अम यू ही अंबेट करवादी पत्रकारिता करते रहें, तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें, आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें, इस QR को स्कैन करें, और न्यूस बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें, QR कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं, आप हमारी UPI ID, न्यूस बीक एड़ दे रेट यस बैंक पर भी मदद भेज सकते हैं, इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं, खाते का नाम है न्यूस बीक फाउंडेशन, अकाउंट नंबर है 0-2-3-5-88-7-00-00-6-4-0, IFSC कोड है YES-B-00-0-2-3-5, बैंक का नाम YES-BANK है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली, आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं, डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें, टाइप करें डोनेशन, स्पेस अपका नाम और हमें 859579-4224 पर वाट्सेप करें,